नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel पे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं और उसके बगल में दिए हुए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे और आप ऐसे ही हेल्दी बने रहें। आज मैं बात करने वाली हूँ आपसे एक ऐसे इंग्रेडिएंट के बारे में जो मैं सीधा निकाल के लाई हूँ हमारी दादी नानी के घरेलू नुस्खों की डायरी से। जी हाँ, जिसके बिना हमारी डिशेज अधूरी हैं और साथ ही साथ हमारी हेल्थ और डाइजेशन भी। मैं बात कर रही हूँ हींग यानी कि asafoetida की। आपने अक्सर देखा होगा अपने घरों में कि जब भी हमें पेट दर्द होता है या जब भी हमें ज़्यादा इंडाइजेशन हो जाए, गैस बनने लगे या पेट में कोई भी दिक्कत हो, तो हमारी दादी नानी या मामी हमें मम्मी हमें काला नमक, अजवाइन और थोड़ी सी हींग का मिला के उसको हमें पिला देती हैं या हमें खिला देती हैं। या फिर आपने देखा होगा, जनरली आपने मम्मियों से सुना होगा कि ऐसी सब्जियां जो बादी कहलाती हैं, जैसे कि बैंगन, अरबी जिसे हम घोइयाँ भी बोलते हैं, ऐसी सब्जियों में हम हींग ज़रूर डालते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि हींग एक बहुत ही अच्छी डाइजेस्टिव मेडिसिन, डाइजेस्टिव हर्ब होती है, जिससे हमारे, जो हमारे डाइजेशन को बहुत ही हेल्दी बनाती है। हम आज इसी हींग के बारे में बात करेंगे, कुछ इसके नेचुरल इफ़ेक्ट्स जो हम ऐसे ही लेने पे में हमें मिलता है, और साथ ही साथ हम एक ऐसी homeopathic मेडिसिन के भी बारे में बात करेंगे जो इसी हींग से बनी हुई है, जिसका नाम है asafoetida. हींग को हम लोग डेविल्स डंग या फूड ऑफ द डेविल भी बोलते हैं, क्योंकि आप जब इसको सूंघेंगे तो इसकी एक बहुत ही पंजेंट सी, एक बहुत ही अजीब सी स्मेल होती है। साथ ही साथ इसका टेस्ट भी थोड़ा सा अलग सा होता है, जो जनरली कुक करने पे कम हो जाता है या ख़त्म हो जाता है। और जो हींग में कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं, सेम कंपाउंड्स होते हैं जो मैंने लास्ट वीडियो में आपसे बात की लहसुन के बारे में, तब भी मैंने आपको बताया था। कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जिसका फॉर एग्जांपल डायलिल डाइसल्फाइड, ये हमारे ब्लड स्ट्रीम में जाके उसको ओडर यानी कि स्मेल प्रोवाइड करते हैं और साथ ही साथ जो हींग की स्पेसिफिक स्मेल होती है वो भी प्रोवाइड करते हैं। हींग वैसे तो अफगानिस्तान से आई है, बट ये इंडिया के भी कई राज्यों में उगाई जाती है, जैसे कि कश्मीर और पंजाब में। अगर हम इसकी नेचुरल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करें, मतलब अगर आप नीम हींग जो घर में रखी हुई है वो नॉर्मली अगर आप खाते हैं तो आपको क्या फ़ायदे होते हैं। सबसे पहले तो इसका फ़ायदा डाइजेशन में बहुत अच्छा आपको मिलता है। अगर आपके पेट में गैस बन रही है, अगर आपको कोई भी पेट से रिलेटेड दिक्कत हो रही है तो आप हींग ऐसे ही ले सकते हैं। इसके अलावा ये बीपी कम करने में भी काम करती है, डाईयूरेटिक होती है। डाईयूरेटिक मतलब ये आपकी टॉयलेट की फ्रीक्वेंसी और उसकी क्वांटिटी बढ़ा देती है। इसके थ्रू भी ये हमारे बीपी को कम करने में काम करती है। इसके अलावा ये मेमोरी बूस्ट करने में भी बहुत अच्छा काम करती है। मेमोरी आपकी उतनी ही शार्पन करती है और मेमोरी उतनी ही ज़्यादा आपकी बढ़ाती है। इसके अलावा शुगर कंट्रोल करने में, साथ ही साथ आपके एंटी माइक्रोबियल भी होती है ये, बैक्टीरियाज, फंजाई, इनके अगेंस्ट इम्यूनिटी प्रोवाइड करने में भी ये बहुत अच्छी साबित होती है। इसके अलावा ये वेट लॉस में भी बहुत अच्छा काम करती है। आपका वेट कम करने में, स्पेशली अगर आपको उसके साथ साथ कोई डाइजेशन प्रॉब्लम है या बीपी प्रॉब्लम है तो आप इसका सेवन ले कर सकते हैं। बट कई बार हमने देखा है कि अगर हींग ज़्यादा लाभ, बहुत सारे लोग होते हैं जो हेल्थ कॉन्शियस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, उनको अगर पता चल जाए कि हींग से ये फ़ायदे होते हैं तो वो हींग काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लेना शुरू कर देते हैं। उससे कई बार साइड इफ़ेक्ट्स भी मिलते हैं हमें, नेचुरली लेने पे भी साइड इफ़ेक्ट्स मिलते हैं, जैसे कि आपको स्किन रैशेज हो सकते हैं, स्किन में रेडनेस से अजीब सी खुजली जैसी आपको बच सकती है, स्वेलिंग आपको मिल सकती है आपकी बॉडी में, या फिर आपके लोअर लिप में नीचे साइड पे आपको स्वेलिंग आ सकती है जो अचानक से आती है और अपने आप जा भी सकती है। अगर नहीं जाती है तो आप उसको कंसल्ट ज़रूर करें अपने डॉक्टर से। इसके अलावा हींग जो होती है वो नेचुरल हाइपोटेंसिव होती है और ब्लड थिनिंग होती है, मतलब ये आपके जो ब्लड प्रेशर है उसको नेचुरली कम भी करती है और साथ ही साथ आपके जो ब्लड है उसको पतला करने का भी काम करती है। तो अगर आपने हींग ज़्यादा मात्रा में ले ली है या कई बार कई सारे लोगों को जो ऑलरेडी ब्लड थिनिंग एजेंट्स ले रहे हैं, जो ऑलरेडी बीपी की दवाएं ले रहे हैं, उनमें कई बार हींग साइड इफ़ेक्ट्स भी कॉज करती है, जैसे कि वो ब्लड को क्लॉट करने का जो टाइम होता है उसको बढ़ा देती है। मतलब अगर एक हम आम आदमी को देखें तो हो सकता है अगर आपको कट जाए तो थोड़ी देर में ही आपका ब्लड आना बंद हो जाएगा, वहाँ पे क्लॉट जम जाएगा। बट जो लोग थोड़ा जिनके में अगर ये asafoetida यानी हींग अगर अपना साइड इफेक्ट दिखाए तो उनके में वो ब्लड है वो काफ़ी देर से रुकता है, वो जल्दी क्लॉट नहीं होता है। इसकी वजह से भी आपको कई सारी दिक्कतें आ सकती हैं। इसके अलावा प्रेग्नेंट लेडीज़ को भी मन कई बार बोला जाता है कि वो हींग ना लें क्योंकि वो यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन में काम कर सकती है। इसके अलावा ऐसे लोग जो जिनका हिस्ट्री रह चुकी है पैरालिसिस की या कन्वर्जन्स की, दौरों की, जिनको दौरे आते हैं, उनको हींग थोड़ा संभल के लेनी चाहिए because हींग हम उन लोगों में सीजर्स क्रिएट कर सकती है, दौरे प्रोड्यूस कर सकती है। इसके अलावा जो हींग होती है वो सबसे ज़्यादा जो यूज़ की जाती है वो है गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स के लिए, डाइजेशन प्रॉब्लम्स के लिए। कई बार हींग ही गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स क्रिएट भी कर देती है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपको हींग फ़ायदा कर गई है या अगर आपको किसी ने बता दिया कि आपको ये प्रॉब्लम है तो आपको हींग लेनी चाहिए, तो आप उसको सुबह शाम दिन रात लेते रहें, क्योंकि हर एक चीज़ के अपने साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। इन्हीं इसी मेडिसिन से, इसी हींग से homeopathic मेडिसिन भी बनती है जिसका नाम है asafoetida. मैं उसकी पिक्चर यहाँ पे लगा दे रही हूँ।
आपको जो साइड इफ़ेक्ट्स जो आपको नेचुरली ही खाने से मिलते हैं वो आप इन, अगर आपको वही सेम प्रॉब्लम्स हो रही हैं जो अभी मैं आपको सिम्टम्स बताऊंगी, अगर यही सिम्टम्स आपको मिल रहे हैं तो आप ये homeopathic मेडिसिन भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट्स मिनिमम होते हैं और इसका इफ़ेक्ट बहुत ही जल्दी होता है और साथ ही साथ बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं asafoetida के कुछ सिम्टम्स के बारे में। Uh, सबसे पहले तो asafoetida जो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है जिस चीज़ के लिए और सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पे इफेक्टिव होती है वो है डाइजेस्टिव सिस्टम पे। डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या-क्या सिम्टम्स आपको मिल सकते हैं जिस पे आप asafoetida यूज़ कर सकते हैं अपनी लाइफ में। अगर आपको पेट की फूलने की शिकायत बहुत ज़्यादा हो रही हो, आपका पेट हमेशा तना रहता हो, काफ़ी ज़्यादा तना रहता हो, इतना ज़्यादा कि आपको उसके ऊपर कोई भी टाइट क्लोथिंग या कुछ भी ऐसा आपको बर्दाश्त ना होता हो, साथ ही साथ अगर जो gas बन रही हो वो आपको पास करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही हो, अगर आपकी जो gas है वो ऊपर चढ़ती है और साथ में ऐसा लगता है जैसे यहाँ पे कुछ फंसा हुआ है, जैसे कुछ है जो यहाँ पे अटका हुआ है, आपके पेट में जलन बहुत ज़्यादा होती है, आपको बहुत ज़्यादा acidity की प्रॉब्लम होती है, तो आप asafoetida यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर जो asafoetida की दिक्कतें हैं वो सुबह 11 बजे के आसपास काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं और asafoetida के लगभग जितने भी सिम्टम्स हैं ये खुली हवा में जाके काफ़ी उनको आराम देते हैं। इसके अलावा चेस्ट में, अस्थमा में काफ़ी अच्छा काम करती है asafoetida. अगर आपको सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, अगर आपको सांस अटक अटक के आ रही है, उसके साथ साथ आपको खांसी भी उसके साथ साथ या फिर उसके अलावा, ये दो अलग सिम्टम्स भी हैं और ये एक साथ भी मिल सकते हैं। अगर आपको खांसी भी आ रही है, जैसे हल्का सा भी यहाँ पे खुजली जैसी या टिकलिंग जैसी होती है और आपको खांसी आने लगती है, काफ़ी ज़्यादा म्यूकस आपके अंदर भरा हुआ है, तो आप asafoetida यूज़ कर सकते हैं। जो खांसी होती है वो रात में ज़्यादा बढ़ती है और साथ ही साथ सीने में दर्द भी होता है काफ़ी ज़्यादा, ऐसा दर्द जैसे आप कभी बहुत ज़्यादा भाग रहे भाग के आए हो तो जो सीने में जो पेन होता है उसको हम लोग स्टिचिंग पेन कहते हैं, वो पेन भी आपको इस asafoetida में मिलता है। अगर आपको ये सिम्टम्स हैं जैसे डिस्पनिया मतलब सांस फूलने की दिक्कत, साथ ही साथ आपको कफ हो रहा है और उसके साथ साथ कुछ ऐसा आपको दर्द महसूस हो रहा है, रात में खांसी बढ़ रही है, तो आप asafoetida यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा और क्या सिम्टम्स आपको जनरली मिल सकते हैं, जो मैंने शुरुआत में आपको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम बताई, साथ ही साथ जो चेस्ट की प्रॉब्लम बताई, उसके साथ साथ आपको कुछ ऐसे सिम्टम्स मिल सकते हैं जैसे कि आपके दिल के पैल्पिटेशंस होना, आपको नर्वस पैल्पिटेशंस होना, आपके दिल का ज़्यादा धड़कना और दिल के एरिया में दर्द होना। इसके अलावा जो दर्द होता है वो अंदर से बाहर की तरफ होता है, मतलब आपको ऐसा फील होगा कि जो आपका दर्द है वो कहीं अंदर से होते हुए बाहर की तरफ आ रहा है। इसके अलावा asafoetida स्किन में भी काफ़ी अच्छा काम करती है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि मेडिसिन स्किन के लिए स्पेसिफिकली लेने से पहले आप किसी अपने डॉक्टर से बात कर लें। स्किन में ये अल्सर्स पे काफ़ी अच्छा काम करती है, ऐसे अल्सर्स जो काफ़ी पेनफुल होते हैं, साथ ही साथ जिसमें ऑफेंसिव पस टाइप का भी निकलता है। उसके अलावा जो ये अल्सर्स होते हैं ये आपके हाथ में, रिस्ट में हो सकते हैं। स्किन में ये काफ़ी अच्छा काम करती है। जब स्किन में आपको खुजली हो रही हो, खुजलाने के बाद आपको आराम तो मिले बट उसमें आपको चुभने जैसा दर्द हो, साथ ही साथ उसमें एक आपको जलन महसूस हो, तो आप asafoetida यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो मैक्सिमम सिम्टम्स आपको जितने भी ये सिम्टम्स मैं बता रही हूँ, ये सभी सिम्टम्स आपको खुली हवा में आराम देंगे। इसके अलावा एक और ऐसी प्रॉब्लम है जो बहुत ही कॉमनली लेडीज़ में मिल जाती है, वो है मिल्क प्रोडक्शन की। मतलब प्रेगनेंसी के एंड फेज में या प्रेगनेंसी के बाद जो मिल्क प्रोडक्शन होता है वो काफ़ी ज़्यादा या तो बढ़ जाता है, इतना ज़्यादा कि जो मिल्क है हमारे मैमरी ग्लैंड्स में भरा हुआ वो काफ़ी ज़्यादा फुलनेस उसमें फील होने लगता है, या फिर मिल्क का सिक्रीशन कम हो जाता है, मतलब मिल्क दूध कम निकलने लगता है। ऐसे टाइम पे भी asafoetida काफ़ी अच्छा साबित हो काम कर सकती है। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि कोई भी मेडिसिन लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताएं कि आप अगली ऐसी कौन सी वीडियो है आप चाहते हैं जो मैं लाऊं, जिस टॉपिक पे मैं बात करूं। तब तक के लिए thank you and नमस्ते।